तो f x equal to x plus five को एफ एक्स को वाई मानने के बाद y equal to x plus five बन गया। पावर वन है मतलब स्ट्रेट लाइन ग्राफ जाएगा। इसको लीनियर बोल सकते हैं आप कि ये लीनियर इक्वेशन है है ना। अब आप x की वैल्यू रैंडम पुट करिए, x की वैल्यू ज़ीरो पे y की वैल्यू कितनी आ जाएगी, ज़ीरो प्लस फाइव यानी कि फाइव।
हम्म।
क्लियर?
हाँ।
तो x y की वैल्यू फाइव आ गई, x equal to zero, so point ये बन गया suppose zero comma five. Clear?
हम्म।
अब आप अगर y की वैल्यू ज़ीरो डाल देते हैं तो x equal to minus five आएगा, तो पॉइंट क्या जनरेट होगा, minus five comma zero.
हाँ।
Clear? तो इन दोनों से जो स्ट्रेट लाइन जाएगी वो इस तरीके से जाएगी। क्या करा हमने, x की जगह जीरो डाला तो y इक्वल टू फाइव, फिर y की जगह जीरो डाला तो x equal to minus five, तो पॉइंट पहला बन गया जीरो कॉमा फाइव, x में जीरो y में फाइव, और दूसरा माइनस फाइव कॉमा जीरो।
हाँ। हम्म। हाँ।
एक तो तरीका ये है, क्लियर कि नॉट क्लियर?
हाँ।
तो ये अपनी स्ट्रेट लाइन जा रही है, ये देखिए इसका ग्राफ मैच करें, बिल्कुल सही। दूसरा तरीका एक जो मैंने आपको बताया, इंटरसेप्ट फॉर्म से बना सकते हैं, तो उसके लिए फिर से लाइन का इक्वेशन मैं लिखता हूँ। लाइन का इक्वेशन है y equal to x plus five. तो मैंने लाइन का इक्वेशन लिखा y equal to x plus five. तरीका क्या होता है इसको, इसको किस फॉर्म में लिखना पड़ता है इस इक्वेशन को इंटरसेप्ट के लिए, a x plus b y equal to c की फॉर्म में, मतलब कांस्टेंट टर्म को इक्वल के दूसरी तरफ भेजना पड़ता है। तो यहाँ से यदि मैं x को लेफ्ट में ले जाऊंगा तो ये बन जाएगा x plus y equal to five. बोलिए यस और नो?
हाँ।
अब फाइव का दोनों में डिवाइड कर दीजिए तो minus x upon five plus y upon five equals to five upon five.
हम्म।
X upon minus five मतलब x में जो लेंथ कटेगी माइनस फाइव है, y में जो लेंथ कट रही है वो फाइव है, और यहाँ पे कितना है वन।
वन।
तो आंसर कितना बनेगा देखिए इसका, इस तरीके से इसका ग्राफ जाएगा। x में माइनस फाइव की लेंथ तो ये point minus five comma zero, और y में फाइव की लेंथ तो जीरो कॉमा फाइव, और दोनों पॉइंट को आप ज्वाइन कर दीजिए तो आपका जो ग्राफ है जो आपको चाहिए है वो बन जाएगा।
हम्म।
ठीक है,
हाँ।
एनी प्रॉब्लम?
नहीं।
तो पॉइंट से भी बना सकते हैं, एक आइडिया लग जाता है, और मेथड भी है अलग अलग। ठीक है, क्लियर?
चलिए इसको नोट कर लीजिए। अच्छा याद रखिएगा जो इंटरसेप्ट वाली मेथड है केवल लीनियर ग्राफ में ही लगेगी और किसी में नहीं लगेगी, ठीक है?
हाँ।
हाँ, केवल स्ट्रेट लाइन ग्राफ में ही लगेगी, क्योंकि इंटरसेप्ट वर्ड जो होता है वो स्ट्रेट लाइन के लिए ही होता है कि स्ट्रेट लाइन जिस पॉइंट पर काटती हैं एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस को, तो वहाँ तक की जो लेंथ होती है that is called intercept.
हम्म। ठीक,
Clear?
हाँ। हाँ हो गया।
Okay, डन.
हाँ।
चलिए अगला क्वेश्चन लिखिए। क्वेश्चन है draw the graph of mod of y equals to या f x equal to mod of x plus one. देखिए बहुत ही लॉजिकल क्वेश्चन, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन। आपको mod of x plus one का ग्राफ बनाना है, कैसे बनाएंगे?
हम्म।
तो कल मैंने आपको मॉड ऑफ एक्स का ग्राफ पढ़ाया था, ये था मॉड ऑफ एक्स,
हाँ। हाँ।
और इस ग्राफ को हम कहते थे कि ये ग्राफ था मॉड ऑफ एक्स। क्लियर है?
हाँ।
आज क्या हो रहा है कि ग्राफ में जो है y equal to mod of x plus one, मतलब ग्राफ की वैल्यू में वन ऐड हो रहा है।
हम्म,
बोलिए हो रहा है कि नहीं हो रहा है?
हाँ।
ग्राफ की वैल्यू में क्या ऐड हो रहा है? वन।
वन।
तो y वन का इम्पैक्ट किसको मिलेगा? सीधे सीधे y को मिलेगा। मतलब y का लेवल सीधे सीधे वन से बढ़ रहा है।
हम्म।
बढ़ रहा है कि नहीं बढ़ रहा है?
हाँ।
नहीं आया समझ में
हाँ।
भाई? Y सीधे सीधे वन से एडवांस हो रहा है, तो ग्राफ कैसे जाएगा बेटा? वन से एडवांस कर दो इस ग्राफ को। ठीक है, आ गया समझ में?
अच्छा।
तो पहले ये जो पॉइंट जीरो कॉमा जीरो से शुरू हो रहा था, अब कहाँ से शुरू होगा?
ठीक है।
जीरो कॉमा वन से।
वन से।
हाँ, मतलब वन हाइट है ये, ये हाइट वन से हो जाएगी।
हाँ।
क्लियर कि नॉट क्लियर?
हाँ क्लियर।
एनी प्रॉब्लम?
नहीं।
तो y is equal to mod of x plus one. चलिए बहुत अच्छा, नोट कर लीजिए।
कर लिया।
हम्म, मतलब जो भी चीज़ आप करोगे वो ग्राफ में ऐड हो जाएगी, एडवांस हो जाएगी, प्लस करोगे या माइनस करोगे। चलिए एक और सवाल लेते हैं। यदि मैं आपको क्वेश्चन दे रहा हूं y is equal to mod of x minus one, तो देखिए अब क्या होगा, शिफ्टिंग कितने से होनी है?
हम्म।
माइनस वन से होनी है।
नेगेटिव में। नेगेटिव में चला जाएगा।
तो y equal to mod x ये जा रहा था, ये क्या था function y equal to mod x।
हाँ।
अब इसके कितने से शिफ्ट करना है? माइनस वन से। तो बताइए y में माइनस वन नीचे की तरफ आएगा ना,
माइनस। हाँ।
नहीं आया समझ में? तो अब ये जो ग्राफ है ये बन जाएगा mod x minus one.
आ गया।
Clear?
हम्म, हाँ।
एनी प्रॉब्लम
नहीं।
हाँ। तो ये ग्राफ बन जाएगा mod x minus one. Next question, y is equals to negative of mod x. कल मैंने बताया था कि माइनस साइन लगाने पर पूरा का पूरा ग्राफ जो है y axis के अबाउट पलट जाएगा।
उल्टा हो जाएगा।
हाँ, तो ये मेरे पास क्या था, y equal to mod x था। अब मेरे को चाहिए है निगेटिव मॉड x, तो ये देखिए ये हो गया y is equals to minus का मॉड x। बोलो क्लियर हो गया कि नहीं हुआ?
हम्म, हाँ।
अगर इसी ग्राफ को बोल दिया जाए अगले क्वेश्चन में कि आपको ग्राफ बनाना है y is equal to negative mod x plus one, तो आपके पास निगेटिव मॉड x तो है ही है ये, बोलिए हाँ या ना।
हाँ।
इसको कितने से शिफ्ट करना है, प्लस वन से, मतलब ऊपर की ओर शिफ्ट करेंगे तो ये जो ग्राफ बनेगा बेटा रेड वाला, ये बन जाएगा negative mod x plus one.
वन से ऊपर हो जाएगा।
ठीक है,
हाँ।
हाँ, तो आपको शिफ्टिंग समझ में आ चुकी है। क्लियर?
हम्म,
क्लियर कि नॉट क्लियर?
हाँ।
चलिए अब हमें पढ़ना है, नेक्स्ट टॉपिक है हमारा type of function. Type of function. तो देखिए हमारे पास दो टाइप के फंक्शन हैं जो हमारे सिलेबस में हमको कवर करना है। पहला फंक्शन है इवन फंक्शन
हम्म,
और दूसरा फंक्शन है ऑड फंक्शन।
और
इवन फंक्शन क्या होता है? मैं आपको एक ऐसा फंक्शन दूं कि अगर मैं x को माइनस खिलाऊं और माइनस खा के वो डकार भी न ले, मतलब माइनस को हजम कर जाए, तो ऐसे फंक्शन को बोलेंगे क्या, even function.
हम्म,
Then f x is called even function. समझ में आया?
हाँ।
अगर f माइनस एक्स जो है खुद एफ एक्स के इक्वल हो जाए, मतलब माइनस साइन का कोई इफेक्ट ना पड़े, तो उसको बोलते हैं हम इवन फंक्शन।
हम्म,
एग्जाम्पल के लिए मैं आपको पहले समझा दूं, जैसे आपको मान लो कोई फंक्शन दिया है f x equal to x की पावर फोर प्लस एक्स स्क्वायर, ये क्वेश्चन है। This is f x, function of x.
हाँ।
अब मैंने माइनस एक्स निकाला, फंक्शन ऑफ निगेटिव एक्स, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, जहां जहां पे प्लस एक्स है वहां माइनस एक्स पुट करके देखना पड़ेगा। तो एक्स की जगह माइनस एक्स की पावर फोर और एक्स स्क्वायर की जगह माइनस एक्स का होल स्क्वायर। बताइए ये फिर से एक्स की पावर फोर आएगा,
हाँ।
ये फिर से एक्स की पावर टू आएगा कि नहीं आएगा?
बोलिए। निगेटिव पावर इवन पावर है तो निगेटिव पावर को तो प्लस कर देगी ना।
हाँ हाँ। हाँ।
हाँ तो इसका मतलब x की पावर फोर प्लस x की पावर टू है। तो ये जो फ़ंक्शन है f minus x जो है आपका, वो एफ़ एक्स के इक्वल ही आ रहा है, सेम फ़ंक्शन आ रहा है।
हम्म,
इसका मतलब ये जो फ़ंक्शन है ये कहलाएगा इवन फ़ंक्शन। नोट कर लें इसको। So this function is called even function.
हम्म,
चलिए थोड़ा ग्राफिकली देखेंगे इसको। जैसे मान लीजिए आपके पास कोई फ़ंक्शन है f x equal to x square, इसे सिंपल लिख लें y equal to x square. अब मैं दो वैल्यू देता हूँ इसको। सबसे पहले देख रहा हूँ इवन है कि नहीं है, तो f minus x निकालूंगा इक्वल टू माइनस एक्स का whole square equal to x square ही आ गया। मतलब क्या हुआ कि माइनस एक्स रखने पर भी जो वैल्यू आ रही है वो प्लस एक्स के ही इक्वल आ रही है, मतलब जो एक्स रखने पर आ रही थी।
हाँ।
मतलब एक ऐसा फ़ंक्शन है, इवन फ़ंक्शन है। ठीक है, अब कुछ वैल्यूज़ लेकर के इसका मैं नेचर चेक करता हूँ। तो ये y की वैल्यू और नीचे x की वैल्यू। ठीक है बेटा,
हम्म।
x की वैल्यू जीरो पुट करेंगे तो y इक्वल टू जीरो का स्क्वायर जीरो आ जाएगा। आएगा कि नहीं आएगा?
हाँ।
अगर x की वैल्यू मैं प्लस वन पुट करता हूँ तो y इक्वल टू वन का स्क्वायर वन ही आएगा। अगर x की वैल्यू मैं माइनस वन पुट करता हूँ तो y का वैल्यू कितना आएगा? माइनस वन का स्क्वायर, तब भी प्लस वन आएगा।
वन। वन ही हाँ।
x की वैल्यू अगर टू पुट करता हूँ तो भी फोर आएगा, और माइनस टू पुट करता हूँ तो भी फोर आएगा।
तो भी फोर आएगा।
क्लियर? तो आप हर पॉइंट पर क्या देख रहे हैं कि चाहे एफ वन निकालो चाहे एफ माइनस वन निकालो, बात बराबर है। चाहे आप एफ टू निकालो या एफ माइनस टू निकालो, बात बराबर है।
हम्म।
चाहे आप एफ थ्री निकालो या एफ माइनस थ्री निकालो, बात बराबर है। ठीक है,
हाँ।
तो, तो जो है ये हमें समझ में आ चुका है कि निगेटिव साइन रखने का यहाँ पर कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ता है, तो ये इवन फंक्शन है। अब ग्राफिकली यदि इसका मैं ग्राफ बनाऊँ तो देखिए जीरो पे जीरो, बोलिए यस और नो, जीरो पे तो जीरो ही मिल रहा है।
हाँ।
अगर प्लस वन दे रहे हैं तो आउटपुट कितना मिल रहा है? प्लस वन, वन पर वन मिल रहा है। क्लियर कि not clear?
Clear.
और x equal to minus one अगर दे रहा हूँ तो भी आउटपुट कितना मिल रहा है? प्लस वन ही मिल रहा है। बोलो मिल रहा कि नहीं मिल रहा?
हाँ।
अगर प्लस टू दे रहा हूँ तो फोर मिल रहा है। ये देखिए ये फोर है, टू कॉमा फोर, क्लियर।
हम्म। हाँ।
और माइनस टू दे रहा हूँ तो भी फोर ही मिल रहा है, माइनस टू कॉमा फोर। अब जरा इस ग्राफ को प्लॉट कर दीजिए, ये देखिए मुझे ये बताइए संस्कृति कि ये जो ग्राफ है वाई एक्सिस के अबाउट सिमेट्रिक बन रहा कि नहीं बन रहा?
हम्म।
मतलब जैसा यहाँ वैसा यहाँ, हाँ या ना?
बन रहा है।
बन रहा है ना? तो क्या रूल रहेगा लिखिए, even functions are symmetric about y axis.
हाँ।
Even functions are symmetric about y axis. ठीक है, ये जो फंक्शन होते हैं वाई एक्सिस के अबाउट सिमेट्रिक होते हैं।
हम्म,
क्लियर?
ठीक है। हाँ।
एक्स एक्सिस के अबाउट सिमेट्रिक नहीं होते हैं, वाई एक्सिस के अबाउट क्या होंगे? सिमेट्रिक होंगे। तो आप डायरेक्टली फंक्शन को देख करके पता लगा सकते हो। यदि कोई फंक्शन ऐसा गया हो, ये देखिए ये एक फंक्शन है, तो ये कैसा फंक्शन होगा बेटा? इवन फंक्शन।
इवन।
केवल ग्राफ देख के ही हम पता कर सकते हैं कि ये फंक्शन जो है इवन फंक्शन है, क्योंकि ये वाई एक्सिस के अबाउट सिमेट्रिक है, जैसा इधर है वैसा इधर है, है ना बेटा?
हाँ। हम्म।
क्लियर कि not clear?
Clear.
अब देखिए नेक्स्ट टॉपिक है हमारा odd function. Odd function, odd function क्या होता है? अगर आपके पास कोई फंक्शन है y is equal to f x, और अगर आपने x के प्लेस पे माइनस एक्स रखा, यानी minus f x, f of minus x बनाया, और फंक्शन ने माइनस एक्स को बाहर फेंक दिया, मतलब माइनस एफ एक्स बन गया, मतलब f of minus x equal to minus f x, f of minus x equal to minus f x.
hmm.
तो ऐसे फंक्शन को हम क्या कहेंगे? ऑड फंक्शन।
और।
ठीक है, ऐसे फंक्शन को हम बोलेंगे ऑड फंक्शन। एग्जाम्पल, मेरे पास एक फंक्शन है, मैं एफ एक्स इक्वल टू लेता हूँ एक्स क्यूब, मैं लेता हूँ f x equal to x cube. अब एफ माइनस एक्स निकालता हूँ तो क्या बन जाएगा? माइनस एक्स का होल क्यूब, निगेटिव की पावर ऑड है तो माइनस साइन बाहर आ जाएगा और एक्स क्यूब आ जाएगा। बोलिए क्लियर कि not clear?
Clear.
Clear कि not clear?
Clear.
हाँ, तो ये क्या लिख सकता हूँ मैं? माइनस और एक्स क्यूब की जगह क्या है? एफ एक्स है, मतलब माइनस साइन बाहर उगल दिया फंक्शन ने, यस कि नो?
हाँ।
तो ऐसा फंक्शन जो माइनस साइन को बाहर कर दे, इस फंक्शन को हम बोलते हैं ऑड फंक्शन।
हम्म।
समझ में आया कि नहीं आया?
हाँ।
नहीं आया?
आया।
चलिए देखिए एग्जाम्पल एक और देखते हैं। Example, y is equals to x cube plus x, ये अपने पास कोई फंक्शन है y equal to x cube plus x।
ठीक है?
हाँ।
देखिए इसका x वाला पार्ट क्या है, जिसको एफ़ एक्स बोलते हैं। एफ़ एक्स इक्वल टू है एक्स क्यूब प्लस एक्स। अगर मैं x की जगह पे माइनस एक्स खिलाऊं तो क्या हो जाएगा? माइनस एक्स का क्यूब और प्लस माइनस एक्स। तो ये क्या प्रोड्यूस करेगा?
हम्म।
ये प्रोड्यूस करेगा minus x cube minus x. आप चाहें तो माइनस एक्स कॉमन ले लें, और माइनस एक्स कॉमन लेने के बाद क्या बन जाएगा? लीजिए माइनस एक्स कॉमन। यदि मैं माइनस साइन कॉमन लेता हूँ तो ये बन जाएगा x cube plus x, x cube plus x बनेगा।
Minus x common x square
ठीक है,
minus x common. हाँ ठीक है।
माइनस एक्स कॉमन नहीं, मैंने केवल माइनस कॉमन लिया है। तो माइनस कॉमन होने के बाद ये बन गया ब्रैकेट में एक्स क्यूब प्लस एक्स, जो कि कितना है? एफ एक्स है। तो आपने देखा एफ ऑफ माइनस एक्स किसके इक्वल आ रहा है?
हाँ।
माइनस एफ एक्स के।
माइनस
क्लियर?
हाँ।
हाँ, तो ऐसे फंक्शन को हम ऑड बोलते हैं। एक प्लॉट करते हैं और उस प्लॉट से और अच्छा समझेंगे। चलिए मान लीजिए मेरे पास f x equal to x cube है, तो एफ माइनस एक्स मेरे पास कितना जाएगा? माइनस एक्स क्यूब, क्योंकि एक्स की जगह पे नेगेटिव रखेंगे तो माइनस साइन बाहर कर देगा वो। अब चलिए प्लॉट बनाता हूँ मैं।
हम्म।
ये देखिए, ये एक्स है और ये वाई है, वाई यानी एफ एक्स। तो मैं एक्स की वैल्यू बीच में जीरो डालता हूँ तो एक्स इक्वल टू जीरो पे वाई कितना आ जाएगा? जीरो ही आ जाएगा।
हम्म।
क्लियर कि not clear?
Clear.
X equal to one पे वाई की value one, x equal to minus one पे क्या हो जाएगा वाई की वैल्यू?
वाई माइनस
माइनस वन का होल क्यूब मतलब minus one. X equal to two पे वाई की वैल्यू एट, टू का क्यूब एट, यस और नो?
हाँ।
और x equal to minus two पे वाई की वैल्यू माइनस एट। तो देख रहे हैं आप वैल्यू जस्ट निगेटिव मिल रही, मिल रही कि नहीं मिल रही है?
हाँ।
चलिए अब इसको ड्रॉ करते हैं। तो जीरो पे जीरो पहला पॉइंट, फिर वन पे वन, ये वन है, ये वन है, इधर पे वन पे वन है, और इधर पे माइनस वन पे माइनस वन है, और फिर टू पे एट है, ये टू है, और टू पर वैल्यू कितनी आ रही है? सपोज एट यहाँ पे है, टू कॉमा एट, और माइनस टू पे कितनी आ रही है?
एट,
माइनस एट। बोलो बेटा है कि नहीं है?
हाँ।
तो minus two comma minus eight. अब यदि मैं इसको लाइन को ज्वाइन कर दूं तो ग्राफ कैसा जा रहा है मेरे, देखिए ये इधर जा रहा है, और ये इधर जा रहा है। बोलो क्लियर कि नॉट क्लियर बेटा?
हाँ।
तो अब ये वाई एक्सिस के अबाउट सिमेट्रिक नहीं है। अब ये किसके अबाउट सिमेट्रिक है? ओरिजिन के अबाउट। किसके अबाउट सिमेट्रिक है? ओरिजिन के अबाउट।
ओरिजिन।
देख लीजिए, ओरिजिन जैसा इधर मिला ओरिजिन का अबाउट वैसा यहाँ मिला है। तो जो इवन ऑड फ़ंक्शन होते हैं वो होते हैं सिमेट्रिक अबाउट
ओरिजिन।
ओरिजिन, ठीक है? ये ओरिजिन के अबाउट क्या होते हैं? सिमेट्रिक होते हैं।
लेकिन सर इस साइड आपने पॉजिटिव वैल्यू रखी है तो पॉजिटिव आंसर आया है।
और निगेटिव में निगेटिव आ रहा है।
तो अच्छा, नेगेटिव में भी पॉजिटिव आना चाहिए तब इवन होगा।
हाँ, तब इवन होगा, बिल्कुल सही है।
ठीक है।
और अगर दोनों साइन अपोजिट मिले तो ऑड फंक्शन होगा, ठीक है?
ठीक है।
कोई दिक्कत?
नहीं।
चलिए नोट कर लीजिए इसको।
कर लिया।
देखिए यहाँ पे ये कह रहा है ग्राफ बनाना है हमको, क्वेश्चन डोमेन रेंज का है, बट हम ग्राफ पढ़ रहे हैं, तो मैं आपको सबसे पहले ग्राफ बताऊंगा किसका, f x equals to x to the power one by three. तो ये फंक्शन है मेरे पास, फंक्शन मैंने लिख दिया f x equals to x to the power one by three. तो बच्चों सबसे पहले मैंने कहा इसका नाम y मान लिया, so y equal to x to the power one by three, ये इसका नाम हो गया। बहुत बढ़िया।
हम्म,
अब कुछ वैल्यू देख करके, या सबसे पहले हम देख लेते हैं कि इवन है कि ऑड है। तो मैं f माइनस एक्स रखता हूँ, माइनस एक्स, तो ये बन जाएगा माइनस एक्स की पावर वन बाई थ्री। और आपको पता है कि cube root, cube root negative ही निकलता है, तो माइनस साइन बाहर आ जाता है और x की पावर वन बाई थ्री। पता है बेटा ये बात आपको?
क्या?
बेटा अगर इवन पावर होते तो दो रूट निकलते हैं, बट ऑड होते हैं तो एक ही रूट निकलता है, मतलब माइनस साइन बाहर आ जाता है। क्लियर
हम्म।
नहीं हुआ क्लियर? हेलो,
एक और बार समझा दो।
हाँ एक और बार बताते हैं। देखिए जैसे बेटा मान लीजिए आपके पास एफ एक्स एक्स की पावर वन बाई थ्री है, एम माइनस एक्स रखेंगे तो माइनस एक्स की पावर वन बाई थ्री, तो बेटा देखो क्या है, ऑड रूट है इसका, तो ऑड रूट में माइनस पावर बाहर आ जाती है।
हम्म।
क्लियर?
अच्छा।
चलिए आप एक काम करिए, रूल लिख लीजिए, रूल लिख लीजिए। अगर बेटा x की पावर वन बाई एन है, माइनस एक्स की पावर वन बाई एन, ठीक है ना,
हम्म, हाँ।
तो अगर n odd है, n क्या है? ऑड है, तो यहाँ पे दो चीज़ें बनेगी। पहला आंसर आएगा माइनस ऑफ एक्स की पावर वन बाई एन, कब? जब n is odd. Clear की Not clear?
हम्म। हाँ।
पहला चीज बनेगा। दूसरा नो रियल वैल्यू, कब? जब n जो है वो इवन है। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ?
हम्म। हाँ।
जैसे एग्जाम्पल की मैं बात करूं, अगर आपके पास रहे माइनस वन की पावर वन बाई टू, ठीक है ना, तो minus one, one by two मतलब स्क्वायर रूट, तो इसको क्या लिख सकते हो?
हम्म।
निगेटिव का स्क्वायर रूट। अब आपको पता है निगेटिव नंबर का कोई स्क्वायर रूट नहीं होता है, तो आंसर क्या आएगा? नो रियल वैल्यू। क्लियर कि not clear?
हम्म।
अगर आपके पास लिखा है माइनस फोर की पावर वन बाई फोर, तो इवन पावर है निगेटिव की, यानी कि क्या पूछा जा रहा है? माइनस फोर का फोर्थ रूट, तो आंसर क्या आएगा? No real Value.
hmm.
Clear?
Hmm.
But यदि इन केस आपके पास में माइनस फाइव की पावर वन बाई थ्री है, तो आप इसको लिख सकते हो निगेटिव बाहर five to the power one by three. Clear कि not clear?
हम्म।
क्योंकि यहाँ पे ऑड है, ठीक है,
हाँ।
बन जाएगी।
हम्म।
समझ में आ गया?
हाँ।
तो अभी अपने पास जो फंक्शन है एफ एक्स इक्वल टू कितना है, x to the power one by three है। तो सबसे पहले इवन चेक करने के लिए मैंने एक्स के प्लेस पे माइनस एक्स रखा और ये बन गया माइनस एक्स का बन गया ये एफ एक्स इक्वल्स टू, ठीक है ना, क्या बन गया ये, ये माइनस ऑफ एक्स की पावर वन बाई थ्री।
One
अब मैंने बताया ऑड है तो माइनस बाहर आ जाएगा, तो माइनस ऑफ एक्स की power one by three and this is equal to minus f x.
one by three. One by three.
बोलिए हुआ कि नहीं हुआ?
हाँ।
हुआ कि नहीं हुआ?
हाँ।
इसका मतलब ये ऑड फंक्शन है, और ऑड फंक्शन किसके अबाउट सिमेट्रिक होता है? ओरिजिन के अबाउट।
हम्म।
सिखाया कि नहीं सिखाया?
हाँ।
So odd function is symmetric about origin, so this is symmetric about origin. आइए बनाते हैं कुछ वैल्यूज लेकर के। तो ये तो पता चल ही गया है कि ये ओरिजिन के अबाउट सिमेट्रिक होगा। अब चलिए अब कुछ वैल्यूज ले लेते हैं।
तो मेरे पास फ़ंक्शन क्या है? Y equal to x to the power one by three. चलिए, अब मैं यहाँ पे x की वैल्यू, यहाँ पे y की वैल्यू, मैं x की वैल्यू वन रखता हूँ तो वन की पावर कुछ भी होती है हमेशा क्या आता है? वन आता है। तो वन की power one by three one होगा।
हम्म,
बोलो बेटा होगा कि नहीं होगा?
हाँ।
और दूसरा माइनस वन रखता हूँ तो माइनस वन की पावर वन बाई थ्री, अभी अभी मैंने बताया माइनस बाहर आ जाएगा और केवल अंदर बचेगा वन की power one by three, your answer will be minus one. Clear कि नॉट क्लियर?
हम्म।
तो एक वैल्यू क्या आई? वन पे वन और दूसरी आई माइनस वन पे वन। तो एक पॉइंट क्या बन गया बेटा? एक्स का वैल्यू वन, वाई की वैल्यू वन। दूसरा पॉइंट क्या बचा? एक्स का वैल्यू माइनस वन, वाई की वैल्यू प्लस वन। बोलो क्लियर कि not clear?
Hmm.
Not clear?
Clear.
Clear, okay. तो एक पॉइंट बन गया वन कॉमा वन, तो एक्स पे वन, वाई पे भी वन, ये वाला पॉइंट हो गया।
हम्म।
और दूसरा माइनस वन पे वन, तो एक्स पे माइनस वन और वाई पे भी कितना है? वन है।
माइनस वन हाँ।
एक्स पे वन है, एक्स पे माइनस वन है और वाई पे भी वन है।
वन।
बोलिए क्लियर कि नॉट क्लियर?
हम्म।
हम्म। अब एक्स पे माइनस वन, वाई पे भी ये आ चुका है, ठीक है। आ, एक मिनट एक मिनट, हमने कुछ गलत किया क्या? हाँ गलत किया ना, माइनस वन पे माइनस वन आ रहा है। बोलिए यस कि नो?
हम्म।
भाई माइनस वन का ये मैंने माइनस वन छोड़ दिया था ना, तो माइनस वन पे माइनस वन, तो माइनस वन पे माइनस वन, तो ये पॉइंट बन गया minus one comma minus one.
हाँ। हाँ।
बोलो ठीक है बेटा,
हम्म।
एनी प्रॉब्लम?
नहीं।
अब मैं x की पावर, x की जगह अगर एट रखता हूँ, एट, x की जगह एट यहाँ पर कहीं पर, तो एट की पावर वन बाई थ्री, देखिए ध्यान से, एट का क्यूब रूट, तो एट को लिख सकता हूँ टू की पावर थ्री की whole power one by three से थ्री कैंसिल, कितना आ गया?
हाँ।
टू आ गया। तो एट पे टू आएगा और माइनस एट पे माइनस टू आएगा, आएगा कि नहीं आएगा बेटा?
हम्म। हम्म।
तो x की वैल्यू एट पे y की वैल्यू टू, तो यहाँ पे टू है, ये देखिए, सो x की वैल्यू एट, y की वैल्यू टू, क्लियर है बेटा?
हम्म।
और x की वैल्यू माइनस एट पे, सपोज ये x की वैल्यू माइनस एट है, तो माइनस एट पे वैल्यू क्या मिलेगी बेटा? माइनस टू मिलेगी कि नहीं मिलेगी बताओ?
हम्म।
मिलेगी कि नहीं मिलेगी?
हाँ।
तो माइनस एट पे वैल्यू मिल रही है माइनस टू, माइनस एट पे माइनस टू। बस दो इतने पॉइंट काफ़ी हैं ग्राफ बनाने के लिए। अब हम अपना ग्राफ बना सकते हैं। तो देखिए ग्राफ किस तरीके से जाएगा, ये ग्राफ ऐसे जा रहा है, इस तरफ, और बिल्कुल इसका रिफ्लेक्शन इस तरफ जा रहा है। बोलो क्लियर कि not clear?
हाँ।
तो ये बन गया y equal to x की पावर वन बाई थ्री का ग्राफ। क्लियर बेटा?
हम्म, हाँ।
अब आप देख सकते हैं ग्राफ, यदि देखना चाहें आप तो आप देख लें, ये देखिए ग्राफ ये गया हुआ है y equal to x की पावर वन बाई थ्री का ग्राफ। ठीक है बेटा, कोई दिक्कत?
हम्म, नहीं।
चलिए, तो ये हो गई बात हमारी इवन फंक्शन की, ऑड फंक्शन की। अब एक नई चीज़ आपको सिखा रहा हूँ बेटा, जिसका नाम है, कल मैंने आपको सिखाई थी स्केलिंग, आज मैं आपको सिखा रहा हूँ शिफ्टिंग।
हाँ।
कल मतलब मैंने डायरेक्टली मल्टीप्लाई किया था फंक्शन में, है ना, आपने देखा था, या तो मैंने ऐड किया था फंक्शन को।
हम्म।
क्लियर? अब मैं आपको एक नई चीज़ सिखा रहा हूँ, देखिए क्या है वो नई चीज़। आज की टॉपिक का नाम है बेटा शिफ्टिंग ऑफ ग्राफ। क्या नाम है बेटा?
Shifting of graph.
graph. ये बहुत ही प्यारा टॉपिक है, बहुत आराम से समझने वाला टॉपिक है। देखिए, अगर आपके पास कोई फंक्शन है y equal to F x, ठीक है, y equal to F x आपके पास कोई फंक्शन है, अगर आप इसको शिफ्ट कर देते हो और बना देते हो नया function y is equals to f of x plus a, x plus a, तो ये ग्राफ कहाँ पर शिफ्ट हो जाएगा?
हम्म। हम्म।
सो ये जो न्यू ग्राफ है ये shifted to x equal to minus a पे शिफ्ट हो जाएगा, x equal to minus a पे शिफ्ट हो जाएगा।
hmm,
तो क्या करना है आपको, जैसे आपके पास लिखा है f of x plus a, तो अंदर की चीज़ को जीरो से कंपेयर करो पता लगाने के लिए कि कहाँ पे शिफ्ट हुआ है।
हाँ।
तो x plus a equal to zero, तो x equal to कितना आ गया, माइनस ए। तो ये पता चल जाएगा कि ये कहाँ पर शिफ्ट हुआ है। चलिए कुछ एग्जाम्पल करता हूँ, तब आपको बहुत अच्छे समझ में आ जाएगा कि सर क्या, क्या कह रहे हैं।
हम्म।
जैसे मान लीजिए बेटा आपके पास कोई फंक्शन है y is equal to x square, okay,
hmm.
y equal to x square जिसको हम लिख सकते हैं, y को हम एफ एक्स बोलते हैं, तो f x equal to x square है। इसका ग्राफ ये देखिए, ये है, बहुत सिंपल ग्राफ बनता है इसका, इस तरीके से इवन फंक्शन होता है।
हम्म।
क्लियर है? अब यदि मैंने आपको नया फंक्शन दिया y equal to x plus, sorry, y equal to x plus two का होल स्क्वायर, तो यदि आप इसका फंक्शन वाला x का फंक्शन देखें तो ये क्या है, x plus two का होल स्क्वायर है।
हाँ।
बोलिए यस की नो?
हम्म। हाँ।
मतलब आपने यहाँ पर इसी फ़ंक्शन में x की जगह x plus two रखा है। रखा है कि नहीं रखा है?
हाँ।
पहले जहाँ x अकेले था वहाँ पे क्या रख दिया आपने? X plus two. तो शिफ्टिंग पता करना है तो मैंने बताया अंदर वाली चीज़ को ज़ीरो करो।
हम्म।
तो x plus two equal to zero मतलब x equal to कितना? Minus two Minus two बेटा।
zero.
क्लियर?
कैसे?
X plus two equal to zero किया तो x equal to zero minus two नहीं आएगा तो माइनस टू बन जाएगा। क्लियर कि not clear?
X is equal to zero.
X plus two equal to zero लेंगे ना हम, मैंने बताया ना शिफ्टिंग पता करने के लिए अंदर की चीज़ को ज़ीरो।
अच्छा अच्छा। और स्क्वायर स्क्वायर
स्क्वायर से मतलब नहीं है, वो तो फ़ंक्शन एक्स स्क्वायर था, आपको केवल एक्स से मतलब है।
ठीक है।
तो x plus two equal to zero तो x equal to minus two, मतलब फ़ंक्शन कहाँ पे शिफ्ट हो गया है? माइनस टू पे। जो इसका ज़ीरो वाला पॉइंट था ये उठ करके माइनस टू पे चला गया। अब ग्राफ कैसा बन जाएगा? इस तरीके से। समझ में आया कि नहीं आया?
हम्म।
अब आप चाहो तो बना भी सकते हो, ठीक है ना, बट अब अपने पास तरीका है तो क्यों बनाएँगे। तो जैसे एग्जांपल के लिए समझो, मैंने कहा y equal to x plus two का होल स्क्वायर, आप खुद से बना के देख लो। चलो, तो ये x की वैल्यू, ये y की वैल्यू। चलिए सबसे पहले मैं x की वैल्यू माइनस टू पुट करता हूँ, तो minus two plus two zero हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा?
हम्म।
Minus two plus two zero, मतलब ग्राफ ज़ीरो यहाँ पे आ जाएगा।
हाँ।
आ गया?
हम्म।
अब वन डाल दीजिए तो वन प्लस टू यानी थ्री का स्क्वायर नाइन, तो वन प्लस वैल्यू नाइन पहुँच रही है, तो x equal to one पे वैल्यू कितनी हो गई? नाइन।
नाइन।
ठीक है ना, x equal to one पे वैल्यू जो है नाइन हो गई। जीरो के ये माइनस टू चला गया है, हाँ, तो वन पर वैल्यू कितनी हो गई बेटा? नाइन। और अगर आप माइनस वन रखेंगे, हाँ
हाँ। माइनस वन आ
एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट बेटा, x equal to one, हाँ ठीक है, बिल्कुल सही है। और अगर आप माइनस वन पुट करेंगे, हम्म,
वन।
वैसे माइनस वन पुट करेंगे तो टू के पहले माइनस वन आएगा, तो minus one plus two one one आएगा, तो ये वैल्यू वन हो गई।
वन।
ओके, क्लियर हो गया।
हम्म।
और ये ज़ीरो है तो ज़ीरो पर वैल्यू कितनी हो जाएगी? ज़ीरो प्लस टू यानी फोर हो जाएगा। क्लियर?
हम्म।
तो कहने का मतलब है ग्राफ जो है हमारा माइनस टू पे शिफ्ट हो जाएगा। चलिए थोड़ा और करते हैं प्रैक्टिस। आपके पास ग्राफ था y equal to mod x, ये ग्राफ था।
बोलिए, था कि नहीं था? अब आपको नया फ़ंक्शन दे रहा हूँ, y equal to mod of x plus one.
हाँ।
तो ध्यान से देखिए मैंने क्या बताया, जो अंदर की चीज़ है उसको ज़ीरो से कंपेयर करो तो x plus one equal to zero. Clear?
वो तो वन ऊपर हो जाएगा ना, एक उससे दो।
बेटा वो प्लस वन कर रहे थे मॉड के बाहर, अभी आप x में ऐड कर रहे हो, वो y में ऐड करना था, वो फ़ंक्शन अलग था। देखो वेरी गुड पूछने के लिए तुमने अच्छा हुआ कंफ्यूजन क्लियर कर लिया। अभी आप x में नहीं जोड़े हो, अब आप y के वैल्यू में शिफ्टिंग कर रहे हो, अभी आप अंदर x function में बदलाव कर रहे हो, समझ गए?
अच्छा हाँ। हम्म।
हम्म आप पैकेट के अंदर घुस गए हो, अभी पैकेट के बाहर थे पहले।
ठीक है।
तो y equal to x plus one, तो x plus one equal to zero, तो x equal to कितना?
ठीक।
माइनस वन। मतलब कहाँ पे शिफ्ट हो गया है?
माइनस वन।
माइनस वन पे। तो जीरो यहाँ बैठा था, बैठे रहने दो। फंक्शन नया कहाँ पे शिफ्ट होगा? माइनस वन पे। तो इस पूरे ग्राफ को उठा के माइनस वन पे चला दो। बोलो समझ में आया कि नहीं आया?
हम्म।
नहीं आया?
आया।
आया। चलिए एक और क्वेश्चन करते हैं। Y is equals to mod of x minus one कैसे बनाएँगे? तो सबसे पहले अंदर वाली चीज़ को जीरो करके शिफ्टिंग पूछ लो, तो x minus one equal to zero,
X X
x equal to one, तो x equal to one पे शिफ्टिंग होनी है, तो ये है वन, और x इक्वल टू वन पे शिफ्ट कर दो किसकी?
वहाँ। हाँ।
मॉड x की, है ना? बोलिए क्लियर कि not clear?
हाँ।
मतलब जो ओरिजिनल फंक्शन था उसी को शिफ्ट कर देते हैं। क्लियर कि not clear? बोलिए।
क्लियर। हाँ।
ओके ओके, तो इस तरीके से हमारे बहुत सारे फंक्शन शिफ्ट होकर के ये बन जाते हैं।
हम्म।
चलिए तो थोड़ी सी बात कर लेते हैं यहाँ पे डोमेन की, कि डोमेन क्या होता है। डोमेन क्या होता है? देखिए मैं बच्चों, फंक्शन मैंने बताया था कि y is equal to f x, तो फंक्शन एक प्रकार की चक्की है जिसमें आप x डालते हो और वो उसको प्रोसेस करके y देता है। मतलब किस किस रूल में प्रोसेस करता है? F rule में। So function is a rule, function is a mathematical rule which process x या which process the input and gives you the output.
hmm,
यहाँ पे y बन जाता है आउटपुट और x बन जाता है आपका इनपुट। बिल्कुल सही। So what is function? Function is a rule which process the input and gives you the output. जो इनपुट x को प्रोसेस करता है आपको आउटपुट y देता है, ठीक है।
हम्म,
जैसे फॉर एग्जांपल चक्की, तो चक्की में आप इनपुट डालते हैं, तो चक्की is like a function, chakki is like a function. अब आपने चक्की में वीट डाला, गेहूँ, तो इसने आपको पीस के क्या दे दिया? आटा।
बोलो, दिया कि नहीं दिया?
हम्म।
तो व्हीट आपका इनपुट है और आटा आपका आउटपुट है और चक्की का रूल क्या है? पीसना। चक्की का रूल क्या है?
हम्म।
पीसना। So F is a rule. अब यहाँ पे दूसरी चीज़ डालो, चने डालो। चने को इंग्लिश में ग्राम बोलते हैं। अगर आप यहाँ पे ग्राम की एंट्री करोगे तो आपको यहाँ पे क्या मिलेगा? बेसन मिलेगा। बोलिए बेटा, यस कि नो?
हाँ।
तो फ़ंक्शन जिन जिन वैल्यू को ले सकता है as an input, the real valued, the real value of x that can function take is called, the set of values are called domain. ठीक है, अगर आपके पास कोई फ़ंक्शन है y is equal to f x, so x is called input, y is called output
हम्म। hmm.
and f is called a rule, mathematical rule. Clear?
हम्म।
तो set of inputs, this is called domain. Function जिन चीजों को एज ए इनपुट ले सकता है, क्लियर हो गया,
हम्म।
उसको क्या बोलते हैं हम? Domain.
Domain.
Then set of outputs, this is called range.
Hmm.
Clear? मतलब फ़ंक्शन होने के बाद जो जो चीजें वो आपको देगा बाहर, that is called range.
हाँ।
Clear? Clear कि not clear?
हाँ। हम्म।
चलिए एक एग्जांपल देख लेते हैं। आपको कहा गया है a function is defined from R to R. एक फ़ंक्शन को आपको आर से आर में डिफाइन करना है, ठीक है ना, आर से लेके आर में डिफाइन करना है। एंड फ़ंक्शन है y is equal to x square, y is equal to x square.
हम्म।
तो ये देखिए बेटा, ये पहला रियल नंबर है और ये दूसरा रियल नंबर है। हमारा यहाँ से यहाँ फ़ंक्शन जाना है। क्लियर है बेटा?
हम्म।
फ़ंक्शन कहाँ से जा रहा है?
हाँ।
रियल से रियल में। इस प्रोसेस को बोलते हैं मैपिंग।
हम्म।
क्या बोलते हैं बेटा? मैपिंग।
मैपिंग।
बीच में क्या आएगा? जीरो, ऊपर की तरफ minus one, minus two, minus three, minus four, dot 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 dot. Clear कि not clear?
हम्म। हाँ।
इधर पे क्या आएगा? Plus one, plus two, plus three, plus four, dot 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 dot. ये सो नो।
हम्म।
अब देखिए फंक्शन क्या है? y equal to x square. अगर मैं ये y है, ये x है, अगर मैं x की जगह जीरो डालता हूं तो आउटपुट मुझे जीरो मिलेगा कि नहीं मिलेगा?
हम्म।
तो जीरो पे जीरो। क्लियर कि not clear?
हाँ।
अगर मैं x की जगह माइनस वन डालता हूं तो y equal to minus one का स्क्वायर प्लस वन मिलेगा कि नहीं मिलेगा?
हाँ।
तो जीरो इस तरह इधर पे प्लस वन।
और माइनस वन के लिए भी प्लस वन ही मिलेगा, और प्लस वन के लिए भी प्लस वन ही मिलेगा। मिलेगा नहीं मिलेगा?
हम्म।
माइनस टू के लिए फोर मिलेगा और प्लस टू के लिए भी फोर मिलेगा। यस और नो?
हम्म। हाँ।
तो माइनस टू पर भी फोर मिलेगा और प्लस टू पर भी फोर मिलेगा। क्लियर कि नॉट क्लियर?
हाँ।
हम्म। तो आप देख रहे हैं ये आपका डोमेन पूरा का पूरे सेट कवर कर रहा है, सब कुछ खा रही है चक्की, खा रही कि नहीं खा रहा? एफ एफ हर किसी खा रहा कि नहीं खा रहा है?
हम्म।
तो डोमेन क्या बन जाएगा बेटा?
हाँ।
All real number, all real number. बोलो यस और नो?
हाँ।
इसी को हम आर बोलते हैं, इसी को हम minus infinity to plus infinity बोलते हैं। क्लियर कि नॉट क्लियर बेटा?
हम्म।
बट बेटा रेंज, रेंज देखो निगेटिव साइड में रेंज आएगी क्या? कभी किसी का स्क्वायर निगेटिव निकलेगा क्या?
नहीं।
नहीं, मतलब रेंज केवल कहाँ जाएगी? जीरो से लेके इन्फिनिटी। तो रेंज में क्या शामिल होगा? जीरो। तो जो शामिल होता है उसके लिए क्लोज इंटरवल लगाते हैं और बढ़ता ही जाएगा ऊपर की तरफ बेटा, तो जीरो टू इन्फिनिटी। और इन्फिनिटी एक कंसेप्ट है, कोई नंबर नहीं है, तो ओपन लग जाएगा।
हम्म,
डन बेटा?
हाँ।
सो रेंज क्या बन जाएगी? जीरो टू इन्फिनिटी। ठीक है,
और domain minus infinity to infinity.
बिल्कुल सही, domain minus infinity to plus infinity, मतलब फंक्शन एक्स की हर वैल्यू खा सकता है।
हम्म।
क्लियर है?
हम्म।
तो ऐसे फंक्शन जो रियल के बदले में रियल देते हैं, मतलब रियल वैल्यू लेते हैं रियल वैल्यू देते हैं, ऐसे फंक्शन को हम बोलते हैं रियल वैल्यूड फंक्शन। क्या बोलते हैं बेटा?
रियल वैल्यूड फंक्शन.
हाँ, तो हमारे सिलेबस में रियल वैल्यूड फंक्शन ही है, रियल देंगे रियल लेंगे।
हम्म।
क्लियर?
हम्म।
तो ग्राफ को देख के भी डोमेन और रेंज इजीली पहचानी जा सकती है। जैसे ये आपके पास एक मॉड एक्स का ग्राफ है, तो देखो बेटा एक्स की वैल्यू कहाँ तक ले सकता है ये, ये देखो इसके करस्पॉन्डिंग एक्स की वैल्यू जहाँ तक चाहो वहाँ तक ले सकता है।
हम्म।
तो एक्स यहाँ भी जा रहा है पीछे तक, so this is minus infinity, this is plus infinity.
हम्म। hmm.
तो डोमेन क्या हो जाएगा? Minus infinity to plus infinity.
Minus infinity to plus.
ठीक है, बट यदि आप रेंज की बात करो, देखो रेंज कहाँ से कहाँ तक जा रही है। रेंज y की मिनिमम वैल्यू कहाँ से स्टार्ट हुई? जीरो से, और फिर y की वैल्यू बढ़ती ही जा रही है। बढ़ रही कि नहीं बढ़ रही बोलो?
हाँ।
तो रेंज जो ग्राफ गया है that is from close interval zero to open infinity. ठीक है,
रेंज एक और बार बताना।
रेंज देखो y के आउटपुट देखो ना, अब इस पॉइंट पर जो आउटपुट है y का कहाँ मिल रहा है? इतना मिल रहा है कि नहीं मिल रहा?
हम्म।
तो छोटे से छोटा आउटपुट y का कितना मिल रहा है? ज़ीरो है कि नहीं है?
हाँ।
फिर बढ़ता जा रहा है, बढ़ रहा है कि नहीं बढ़ रहा?
हम्म। हाँ।
हाँ ये देखो इस पॉइंट पर आउटपुट y का ये है कि नहीं है? तो कहाँ बढ़ रहा है, ऊपर की ओर कि नीचे की ओर?
हाँ। ऊपर।
ऊपर की ओर। तो ऊपर क्या बैठा है? इन्फिनिटी। तो रेंज क्या होगा? ज़ीरो शामिल up to infinity.
zero
Clear कि not clear?
ठीक है।
इसको क्या बोलते हैं? नॉन नेगेटिव रियल नंबर। क्या बोलते हैं?
नॉन नेगेटिव रियल नंबर
हाँ, नॉन नेगेटिव रियल नंबर, मतलब जो नंबर नेगेटिव नहीं है, सारे के सारे ज़ीरो हैं या पॉजिटिव हैं। तो इसे हम आर प्लस से भी शो करते हैं, ठीक है?
हाँ।
आर पॉजिटिव यानी positive non negative real number, sorry. Clear
Negative कब हो गया?
बेटा? पॉजिटिव ही तो है ना। अच्छा, नॉन नेगेटिव रियल नंबर, अच्छा तुम कह रही हो पॉजिटिव रियल नंबर कब होगा, ये पूछना चाह रही हो?
नहीं, नेगेटिव कब होगा?
नेगेटिव बेटा अगर इसको फंक्शन का रेंज कुछ ऐसा फंक्शन होता उसके लिए लियो, आपको मैं फंक्शन बना देता हूँ, y is equal to minus mod x। अब ठीक है, सिखाया कल मैंने, पलट दो इसको, नेगेटिव के लिए पलट जाता है।
हम्म।
बोलिए हाँ या ना?
हम्म, हाँ।
अब देखिए y की वैल्यू जो कवर हो रही फंक्शन के करस्पॉन्डिंग नीचे की तरफ है कि नहीं है?
हाँ।
तो x तो हर जगह आएगा, मतलब इधर पे माइनस इन्फिनिटी से लेके प्लस इन्फिनिटी। क्लियर कि नॉट क्लियर? तो x belongs to minus infinity to plus infinity, ये क्या कहला गया?
hmm.
डोमेन। X का जो सेट होता है वो क्या कहलाता है?
हम्म।
डोमेन कहलाता है, ठीक है?
हाँ।
क्लियर कि नॉट क्लियर?
हम्म।
अब रेंज देखो बेटा, तो रेंज कहाँ से कहाँ जा रहा है? रेंज यानी कि y का आउटपुट, तो y का आउटपुट शुरुआत कहाँ से हो रहा है? जीरो से हो रहा है कि नहीं हो रहा? बोलो बेटा।
Zero to minus infinity.
Very good बेटा, समझ में आ गया तुमको, ठीक है ना? ये रेंज है।
हम्म,
सो डोमेन और रेंज के बहुत बेहतरीन क्वेश्चन मेरे पास कलेक्शंस हैं।
ठीक है।
कल से हम लोग फंक्शन पूरा स्टार्ट करेंगे डोमेन और रेंज के साथ, ठीक है?
हम्म, ठीक है।
और आप कोशिश करिएगा कि अब फंक्शन आपके डोमेन रेंज है तो आप इसके, इस पीडीएफ के क्वेश्चन नंबर वन से लेकर के क्वेश्चन नंबर जितने भी हैं, 65 पेजेस का पीडीएफ है, जितने ज़्यादा ज़्यादा हो सके लगाइएगा।
ठीक है।
डन?
मेरा अभी हाफ ईयरली है तो अभी मैं सॉल्व तो नहीं कर पाऊँगी।
<laughs> ठीक है बेटा, कोई प्रॉब्लम नहीं, दस क्वेश्चन भी देख लेना, है ना?
हाँ ठीक है।